हेलो फ्रेंड, मैं योगेंद्र सिंह सेंगर आपके लिए लाया हूँ अनुपात व समानुपात का नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका, दूध और पानी के बयालीस लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात दो है। यदि इस मिश्रण में तीन लीटर पानी और डाल दिया जाए तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा? तो ये क्वेश्चन है। अब आइए फ्रेंड अपन सॉल्यूशन देखते हैं इसका क्या होगा। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चनों को करने से पहले अपन दूध और पानी की वैल्यू निकाल लो। तो मान लो दूध रेशियो पानी कितना दिया है आपको, फाइव रेशियो टू, मतलब इन दोनों को यदि ऐड किया जाए तो अपना कितना जाएगा, सेवन, और सेवन किसके इक्वल में होगा, फोर्टी टू, मतलब सेवन यूनिट फोर्टी टू, एक यूनिट फोर्टी टू अपॉन सेवन, मतलब कितना हो जाएगा फ्रेंड, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। एक यूनिट की वैल्यू अपनी कितनी आई है, सिक्स। तो इसमें आप देखेंगे दूध की वैल्यू कितनी है, फाइव, तो <clears throat> मतलब फाइव में सिक्स का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एक यूनिट की वैल्यू जब सिक्स है तो फाइव यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी लीटर। एंड पानी की वैल्यू क्या हो जाएगी, यदि पानी टू यूनिट है तो टू में सिक्स का मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा, ट्वेल्व लीटर। ठीक है, इस प्रकार आप नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, यदि इस मिश्रण में तीन लीटर पानी और डाल दिया जाए तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात, तो नया मिश्रण इज इक्वल टू, उसमें पूछा है दूध और पानी, तो दूध रेशियो पानी, ठीक है, तो दूध आपका ऑलरेडी थर्टी लीटर है और पानी में बोल रहा है ट्वेल्व प्लस तीन लीटर पानी और अपन को मिलाना है। इसका मतलब है फ्रेंड थर्टी और ट्वेल्व और थ्री कितना हुआ, फिफ्टीन, फिफ्टीन वन या फिफ्टीन एंड फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो टू अपॉन वन, तो अपना ये क्या रेशियो आएगा फ्रेंड, टू रेशियो वन, जो कि नए मिश्रण में आपका दूध और पानी का अनुपात रहेगा। थैंक यू फ्रेंड। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, इसको आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.